Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम गिलोय के सीड्स के बारे में बात करेंगे। गिलोय जो कि एक औषधीय पौधा है, Medicinal Plant है, ये हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, इम्यून मजबूत बनाता है। जब हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की ताकत होगी तो हमें कोई भी बीमारी नहीं हो सकती है, इसीलिए आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए। इसकी छोटी सी टहनी को क्रश करके पानी में उबालना होता है और वो पानी पीना होता है। किसी किसी को ये कड़वी भी लगती है, लेकिन किसी किसी को इसका टेस्ट अच्छा लगता है। तो कम से कम आप एक से दो चम्मच इसको ज़रूर लीजिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। कुछ लोग इसको केवल तभी लेते हैं जब उनको बुखार होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप इसका सेवन रोज़ कर सकते हैं क्योंकि ये आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। तो इस पर एक वीडियो हमने पहले ही अपलोड की हुई है जिसमें हमने बताया हुआ है कि ये किस तरह से अपनी जो रूट्स होती हैं वो ज़मीन तक फेंक देती है और वहीं से ही ये पोषण लेती रहती है। तो ज़रूर चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसकी पत्तियों को आप देखकर अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये कितनी अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, क्योंकि इसकी पत्तियाँ काफ़ी बड़ी हो चुकी हैं। हमारे यहाँ पर चारों तरफ ये फैल चुकी है, कई सारे लोग इसको लेकर जाते हैं और उनको काफ़ी लाभ भी मिलता है, तो बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए, एक हाथ से अंदाज़ा लगा लीजिए कि इसकी पत्तियाँ कितनी बड़ी हो चुकी हैं। बिल्कुल भी केयर नहीं मांगता है ये पौधा। आप इसकी छोटी सी टहनी को लेकर आइए और ऐसे ही नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा दीजिए, ये अपने आप ही ग्रोथ कर लेगा। वो गिलोय सबसे अच्छी मानी जाती है जो नीम के पेड़ पर चलती है, क्योंकि ये दूसरे पेड़ों पर चलती हैं। ये बेल होती है, तो जहाँ पर नीम का पौधा लगाया हुआ हो वहाँ आप पास में इसको लगा दीजिए, तो वो गिलोय बहुत अच्छी मानी जाती है। तो जैसे लोग यहाँ से टहनी को तोड़कर लेकर जाते हैं तो ये टूट चुकी है, लेकिन ये इसमें खासियत है कि ये सूखती नहीं है, कभी भी नहीं सूखेगी, कितनी भी पुरानी टहनी होगी। अगर आप कितनी भी पुरानी टहनी पड़ी हुई लाकर कहीं से डाल देंगे तो ये अपने आप ही ग्रोथ कर लेगी। और ये ऊपर से ही, अब जैसे बरसात का सीज़न आएगा, रेनी सीज़न आएगा, तो ये ऊपर से ही इसमें से रूट्स ज़मीन पर गिरा देगी। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए किस तरह से हमने इसकी रूट्स आपको दिखाई हुई हैं, तो उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा, तो ज़रूर चेक कीजिए। तो इस तरह से इसकी कोई भी टहनी बेकार नहीं जाती है, कभी मरती नहीं है ये, इसीलिए ये काफ़ी अच्छी मानी जाती है। ये पौधा आप डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ ऑर्नामेंटल वाइन की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके सीड्स कुछ इस तरह से होते हैं, पहले ग्रीन होते हैं, फिर ऑरेंज होते हैं और फिर रेड हो जाते हैं। तो इनके सीड्स को आप स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपके पास अभी बेल है और फ्यूचर में कभी इसका पौधा मर जाता है, वैसे तो ये कभी पौधा मरेगा ही नहीं है अगर आपने इसको एक बार लगाया हुआ है तो। तो उससे क्या होगा, सीड्स आपके पास स्टोर होंगे तो उनसे आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। तो जो इसके रेड सीड होते हैं वही लेने हैं, क्योंकि पहले ये ग्रीन है तो ये सीड अभी कच्चा है और फिर ये ऑरेंज होगा, फिर ये तैयार हो रहा होगा और फिर जब ये रेड हो जाएगा तभी इसके सीड्स आपको लेने होते हैं। वो रेड सीड बिल्कुल तैयार हो चुके होते हैं, इनको आप ग्रो कर सकते हैं। सीड को ग्रो करने के लिए कुछ नहीं करना होता, ऐसे ही नॉर्मल गार्डन सॉइल में आप इसको लगा दीजिए, उसमें ही अपने आप से चल जाते हैं।
तो इस तरह से ये पौधा टहनी से भी लग जाता है, सीड से भी लग जाता है। टहनी से ग्रो करना बहुत आसान होता है, लेकिन सीड से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये रेड सीड है, इसके अंदर एक छोटा सा, बहुत छोटा सा सीड होगा, तो उसको आप ग्रो कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, ज़रूर पूछिए, कमेंट बॉक्स में पूछिए, Facebook page पर, Instagram page पर आप पूछ सकते हैं। तो इस तरह से ये इसमें से एक सीड निकलता है और इसको सुखाना नहीं होता, इसे आप रख सकते हैं। कोई भी सीड आप धूप में ना सुखाएं, क्योंकि उसका जो अंदर मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाएगा और वो फिर सीड जर्मिनेट नहीं होगा। तो कभी भी कोई सीड आप धूप में ना सुखाएं, उसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर छाया रहती हो, धूप ना आती हो, खुली जगह पर रखना है। और फिर लगभग पंद्रह दिन के बाद आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको वॉश करके अच्छे से दिखा देते हैं। तो इस तरह से ये इसका एक सीड होता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में कैसी लगी, और वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, उसमें इसकी रूट्स हमने दिखाई हैं। तो एक इजी टू ग्रो प्लांट है, हम यहाँ पर इसकी बिल्कुल भी केयर नहीं करते हैं, बस इसको हल्की धूप चाहिए होती है। जहाँ पर कम धूप भी आती है, जैसे कि अगर कहीं दो से तीन घंटे की धूप भी आ जाती है, वहाँ पर भी ये पौधा आसानी से चल जाता है। और बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी है, कोई फर्टिलाइज़र नहीं देना है। पॉट में थोड़ी स्लो ग्रोथ करती है, लेकिन अगर आपने इसको ज़मीन में लगाया हुआ है तो ये बहुत जल्दी फैल जाती है इस तरह से पेड़ों पर। तो यहाँ पर काफ़ी सारे पेड़ हैं हमारे गार्डन में। इस समय अनार भी काफ़ी आए हुए हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे काफ़ी बंदर आते हैं, आड़ू भी आ रखे हैं, अनार भी आए हुए हैं। तो हमने पहले शेयर किया हुआ है कि कितना नुकसान बंदर करते हैं। तो इस तरह से काफ़ी सारी चीज़ें हमने गार्डन में लगाई हुई हैं, जो कि हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं, आगे भी शेयर करेंगे। Thank you.